आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम सेवेंथ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चन EVS के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन और लखनऊ रेलवे स्टेशन के बीच की दूरी 504 किलोमीटर है। यह ट्रेन एक ट्रेन यह दूरी एक ट्रेन 7 घंटे में तय करती है। ट्रेन की औसत गति मीटर प्रति सेकंड है। तो आपका यह औसत गति फाइंड करने का क्वेश्चन आया था, तो इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, 20।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, एक्स एक बच्चा वाई पर स्थित अपने दोस्त के साथ खेलना चाहता है। इसके लिए वह ओ पर पहुंचने के लिए पहले 40 मीटर दक्षिण की ओर जाती है, इसके बाद वह नियत पूर्व की ओर जाती है और 30 मीटर की दूरी तय करने के बाद वाई पर पहुंचती है। वाई से एक्स की दूरी और वाई के संदर्भ में एक्स की दिशा क्रमशः है। तो यह आपका दिशा संबंधित क्वेश्चन आया था। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, 50 मीटर उत्तर पश्चिम। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, select from the following the true statements about sloth. Sloth के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट आपको बतानी थी। तो आपका थर्ड का ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा, स्लॉथ लगभग 40 साल तक जीवित रहते हैं और उस समय में वे लगभग 8 पेड़ों को हिला सकते हैं। Sloth live for about 40 years and in that time they can move around 8 trees. आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, excess cutting of forest can lead to the following possibilities. वनों की अधिक कटाई से निम्नलिखित संभावनाएं पैदा हो सकती हैं। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बी और सी। बारिश के पानी का रिसाव कम हो जाएगा, बारिश का बहना पानी मिट्टी को बहा ले जाएगा। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, कक्षा पाँचवीं की पाठ्यपुस्तक में छपे गोलकुंडा जिले के नक्शे पर 1 सेंटीमीटर दूरी जमीन पर 110 मीटर की दूरी के बराबर है। फतेह दरवाजा से पत्तनचेरू दरवाजा की दूरी 15.4 सेंटीमीटर है। धरातल पर दोनों के बीच की न्यूनतम दूरी होगी। तो आपके पांचवें का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, 1.694 किलोमीटर। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, the three neighbouring state surrounding Mizoram are. Mizoram के आसपास के 3 पड़ोसी राज्य हैं। तो सिक्स्थ का ऑप्शन आपका फोर्थ सही हो जाएगा, त्रिपुरा, आसाम, मणिपुर।
आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पहाड़ियों पर वन ग्राम परिषद एक विशेष बैठक आयोजित करती है और लॉटरी के माध्यम से तय करती है कि किस परिवार को उस वर्ष खेती के लिए कितनी ज़मीन मिलेगी? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मिजोरम। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, Mount Everest is a part of, तो आपका एट्थ का ऑप्शन सही हो जाएगा दूसरा, नेपाल। वैसे मैं आपको बता दूं, आपका माउंट एवरेस्ट नेपाल और तिब्बत के बीच में है, बट इसमें आपका जो ऑप्शन सही दिया गया था वो है था नेपाल, इसलिए मैंने नेपाल सही कराया। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से एक पत, एक प्रतिवर्ती परिवर्तन की पहचान करें। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन सही हो जाएगा दूसरा, पिघला हुआ मोम तैयार करना। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, विभिन्न वृक्षों पौधों में पाई जाने वाली जड़ों की निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। तो आपका टेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, सी और ई। पेड़ की लटकी हुई शाखाओं की तरह दिखते हैं, लेकिन वास्तव में इसकी जड़ें हैं। स्तंभों की तरह पेड़ को मजबूत सहारा प्रदान करने वाली जड़ें। लटकती शाखाएं बढ़ती हैं और जमीन के नीचे गहराई तक पहुंचती हैं। बरगद के पेड़ की जड़ों में पाए जाने वाले लक्षण हैं। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, एक छात्र द्वारा दिए गए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मैं एक ऐसी जगह से आया हूँ जो एक पहाड़ी क्षेत्र है। हमारे यहाँ भारी बारिश होती है और बर्फबारी भी होती है। जो ठंड होती है, जब ठंड होती है तो हम धूप में बैठना पसंद करते हैं। हमारे घर किससे बने होते हैं? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा, कि यह छात्र मनाली या हिमाचल प्रदेश का होना चाहिए, मनाली जो कि हिमाचल प्रदेश में है। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, आपका मित्र कमजोर दांतों और हड्डियों के कारण बीमार रहता है, उसके ठीक होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे अच्छा होगा? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, दूध, सब्जियां, पालक, फल। आपका थर्टीएथ थर्टींथ क्वेश्चन आया था, consider the following statements about bee hives. मधुमक्खी के छत्ते के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बी, सी और डी। छत्ते में केवल कुछ नर होते हैं। छत्ते में अधिकांश मधुमक्खियां श्रमिक मधुमक्खियां होती हैं जो शहद के लिए फूलों से अमृत इकट्ठा करती हैं। कार्यकर्ता मधुमक्खियों के बिना ना तो छत्ता होगा ना ही कोई अमृत संग्रह। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से उन विशेषताओं को चुनिए जो नीचे दिए गए सभी जानवरों में पाई जाती है। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा, अंडे देना।
आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, consider the following statements about earthworms. केचुआ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा, ए, बी और सी। वे मिट्टी को नरम करते हैं क्योंकि वे सुरंग बनाने के लिए नीचे खुदाई करते रहते हैं। आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा, ए, बी और सी। वे मिट्टी को नरम करते हैं क्योंकि वे सुरंग बनाने के लिए नीचे खुदाई करते रहते हैं। वे मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं और उनकी बूंदें मिट्टी में खाद डालती हैं। वे कचरे को खाद में बदल देते हैं। आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आया था, the child centred nature of environmental studies at primary level is due to. प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की बाल बाल केंद्रित प्रकृति का कारण है। तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन आपका फोर्थ सही हो जाएगा, केवल ए और डी। गतिविधि आधारित शिक्षा सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय की भागीदारी। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, the objective of the objective of environmental studies at primary level is. प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य है। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी और सी। बच्चों को अपने स्वयं के सीखने पर प्रतिबंधित करने के लिए प्रोत्साहित करना, बच्चों को पर्यावरणीय समस्याओं को हल करने में सक्षम बनाना, बच्चों को नए ज्ञान का सृजन करने के लिए संलग्न करना। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो एटीन्थ का आपका पहला सही हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणाओं और मुद्दों को एकीकृत करता है। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, challenge for EVS learning at primary level. प्राथमिक स्तर पर ईवीएस सीखने के लिए चुनौती है। तो आपका नाइनटीन्थ का फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, बच्चों को अपने लिए ज्ञान निर्माण का अवसर देना। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, sub theme in the syllabus of EVS at primary level is. प्राथमिक स्तर पर ईवीएस के पाठ्यक्रम में उप विषय है। तो ट्वेंटी फर्स्ट का आपका तीसरा सही हो जाएगा, प्लांट्स पौधे। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, issues of theme food can be meaningful and authentic for the student if. भोजन विषय के मुद्दे छात्रों के लिए सार्थक और प्रमाणित हो सकते हैं यदि। तो ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन आपका पहला सही हो जाएगा, मुद्दों के इर्द गिर्द समूह कार्य और चर्चाएँ आयोजित की जा सकती हैं। आपका twenty fifth question, which can be very good resource for EVS learning. EVS सीखने के लिए कौन सा बहुत अच्छा संसाधन हो सकता है? तो ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन आपका पहला सही हो जाएगा, फील्ड ट्रिप का आयोजन।
आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, issues related to water theme can be learned effectively if. जल थीम से संबंधित मुद्दों को प्रभावी ढंग से सीखा जा सकता है। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी और सी। रोल प्ले आयोजित किए जाते हैं, बच्चों के बीच वास्तविक संवाद को प्रोत्साहित किया जाता है, संरक्षित क्षेत्र यात्राएं आयोजित की जाती हैं। आपका ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन आया था, EVS text book contain real incidents for the learning of EVS because. EVS पाठ्यपुस्तकों में ईवीएस सीखने के लिए वास्तविक घटनाएं होती हैं क्योंकि, तो आपका ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, बी और सी। वे सीखने के समृद्ध स्रोत हैं, वे बच्चों के लिए प्रासंगिक वातावरण प्रदान करते हैं, वे पहले की परिचित घटनाओं को फिर से देखने का अवसर प्रदान करते हैं। दोस्तों, ये गूगल ट्रांसलेशन होता है तो हिंदी थोड़ी सी कठिन आती है, तो आपसे एक निवेदन है कि आप इंग्लिश को भी प्रेफर करें। आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, focus of assessment on improvement in learning is. सीखने में सुधार पर आकलन का फोकस है। तो ट्वेंटी एट का ऑप्शन आपका पहला सही हो जाएगा, सीखने के लिए मूल्यांकन, असेसमेंट फॉर लर्निंग। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आया था, peer assessment in EVS is. EVS में सहपाठी मूल्यांकन है। आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, सीखने के रूप में मूल्यांकन। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस शिक्षक एक मूल्यांकन उपकरण का उपयोग करता है जो न केवल सबसे अच्छा बल्कि एक समय में किए गए बच्चों के सभी प्रकार के कार्यों या गतिविधियों को एकत्र करता है। शिक्षा शिक्षक उपयोग कर रहा है। तो आपका थर्टीएथ का सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा, पोर्टफोलियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम एट्थ जनवरी Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चन ईवीएस के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, the earth is round like a globe, the people of which one of the following countries stand on the earth upside down respect to us. Prithvi globe की तरह गोल है, निम्नलिखित में से किस देश के लोग हमारे सापेक्ष पृथ्वी पर उल्टा खड़े हैं? तो इसमें आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अर्जेंटीना।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका दूसरा क्वेश्चन आया था, Pochampally is a town where most of the families are weavers and the special cloth they weave is called Pochampally. The town where beautiful bright coloured Pochampally saris are made is a part of. Pochampally एक ऐसा शहर है जहां अधिकांश परिवार बुनकर हैं और वे जो विशेष कपड़ा बुनते हैं उसे पोचमपल्ली कहा जाता है। वह शहर जहां चमकीले रंग की सुंदर पोचमपल्ली साड़ियां बनाई जाती हैं किसका हिस्सा है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, तेलंगाना। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, following are the steps of the process of growing onion crops which are not given in the proper sequences. प्याज की फसल उगाने की प्रक्रिया के चरण निम्नलिखित हैं जो उचित क्रम में नहीं दिए गए हैं। तो आपको सीक्वेंस बताना था। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बी सी ए ई डी। मिट्टी का, मिट्टी को ढीला करने के लिए खुदाई, उसके बाद बीज बोना, उसके बाद निराई करना, उसके बाद बाहर निकालना और उसके बाद प्याज के ऊपर से सूखे पत्ते हटाना या काटना। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, in a book a map of Golconda Fort is printed at the bottom of the map its scale is printed as scale one one centimetre is equal to one hundred ten metre. The measure distance between Ibrahim Burj and Masa Burj is 13.3 centimeter. The actual distance between these two Burj is approximately. एक किताब में गोलकुंडा किले का नक्शा छपा, छपा हुआ है। मानचित्र के नीचे भाग में इसका पैमाना इस प्रकार मुद्रित है। Scale 1 centimetre is equal to 110 metre. Ibrahim Burj और मासा बुर्ज के बीच की मापी गई दूरी 13.3 सेंटीमीटर है। इन दोनों बुर्जों के बीच की वास्तविक दूरी लगभग है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, select from the following the correct statements about Al Biruni, a scholar who visited our country more than a thousand years ago. एक हजार साल से भी पहले हमारे देश का दौरा करने वाले विद्वान अल बरूनी के बारे में निम्नलिखित में से सही कथनों का चयन करें। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए सी डी और ई। वह एक यात्री था जिसने हमारे देश का दौरा किया और उसने जो कुछ भी देखा उसका विवरण नोट किया। उन्होंने उन चीज़ों के बारे में लिखा जो उन्हें अपने ही देश की चीज़ों से बहुत अलग लगी। उनकी पुस्तक हमारे अतीत और सांस्कृतिक विरासत के बारे में जानने में सहायक है। उन्होंने तालाब बनाने में हमारे देश के लोगों के कौशल का विषय विशेष रूप से उल्लेख किया था। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, कंसीडर द फॉलोइंग एनिमल्स, निम्नलिखित जानवरों पर विचार करें। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, वे अंडे देते हैं।
आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, if you are located at Ahmedabad and drawn on the map of India a straight line between Ahmedabad and Delhi, the direction of Delhi from Ahmedabad will be. ये आपका दिशा से संबंधित आया था। यदि आप अहमदाबाद में स्थित और भारत के मानचित्र पर अहमदाबाद और दिल्ली के बीच एक सीधी रेखा खींचते हैं तो अहमदाबाद से दिल्ली की दिशा होगी। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन सही हो जाएगा दूसरा, उत्तर पूर्व। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, an express train covers a distance of 144 kilometre in 2 hours, its speed in metre per second is. एक एक्सप्रेस ट्रेन 2 घंटे में 144 किलोमीटर की दूरी तय करती है, मीटर प्रति सेकंड में इसकी गति है। तो इसमें आपको चाल फाइंड करनी थी, तो आपका एट्थ का ऑप्शन सही हो जाएगा दूसरा, 20 मीटर पर सेकेंड। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, in Mizoram when harvesting work is over the villagers collect and celebrate, they get together to cook and eat, sing and also dance. The name of their special dance is. Mizoram में जब कटाई का काम खत्म हो जाता है तो ग्रामीण इकट्ठा होते हैं और जश्न मनाते हैं। वे खाना बनाने और खाने, गाने और नृत्य करने के लिए एक साथ मिलते हैं। उनके विशेष नृत्य का नाम है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन ठीक हो जाएगा पहला, चेराव। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, पक्षियों की एक ऐसी प्रजाति है जिसके नर सुंदर बने हुए घोंसले बनाते हैं। मादा सभी घोंसलों को देखती है और उसे जो सबसे ज़्यादा पसंद है उसे चुनती है और तय करती है कि उसे किस घोंसले में अंडे देना है। पक्षियों की इस प्रजाति का नाम है। तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बीवर बर्ड, बुनकर पक्षी या बीवर बर्ड। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, इंडिया हैज़, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या पूछी गई थी। तो इसमें आपका ऑप्शन, इसमें टाइपिंग एरर है, आपके 8 हो जाएगा। केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या 8 हो जाएगी। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, following organism respectively belongs to which class of animals. निम्नलिखित जीव क्रमशः किस वर्ग के जंतुओं से संबंधित हैं? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन सही हो जाएगा फोर्थ, सरीसृप, स्तनपायी, सरीसृप, स्तनपायी, पक्षी, कीट। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, आर्यनाथ सपेरे हैं। जब वह बीन नाम के अपने वाद्य यंत्र बजाता है तो सांप अपना सिर आवाज़ से इधर उधर घुमाता है। सांप संगीत वाद्य यंत्र की संगीत वाद्य यंत्र की आवाज़ पर प्रतिक्रिया करता है क्योंकि वह, तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन सही हो जाएगा फोर्थ, बीन द्वारा उत्पन्न कंपन जमीन के माध्यम से प्रेषित होते हैं। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, दो लड़कियों एक्स और वाई की क्लिनिकल पैथोलॉजी रिपोर्ट नीचे दी गई है। एक्स की उम्र 12 साल, महिला, हीमोग्लोबिन 10.5 ग्राम डेसीलीटर, वाई आयु 10 वर्ष, महिला, हीमोग्लोबिन 12.5। इन रिपोर्ट्स के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जाता है कि, तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। एक्स एनीमिया से पीड़ित है जबकि वाई नहीं। आपका सिक्सटीन क्वेश्चन आया था, एक अलग देश से एक नया छात्र आपकी कक्षा में शामिल होता है जिसमें मुख्य रूप से स्थानीय छात्र शामिल होते हैं और इसे छात्रों को विविधता का मूल्य सिखाने और समावेशिता का निर्माण करने के अवसर के रूप में उपयोग करना चाहते हैं। इनमें से कौन सी गतिविधि इस उद्देश्य के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। प्रत्येक बच्चे के घर में प्रथाओं में समानता और अंतर के बारे में कक्षा में चर्चा करें। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता का उपयोग यह प्रदर्शित करने के लिए किया जा सकता है कि बिना बोले संचार कैसे किया जा सकता है? आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन जो करेक्ट होगा वह है आपका दूसरा, चैट में जीआईएफ। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following exercises most closely aligns with the constructivist approach. निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास रचनावादी दृष्टिकोण के साथ सबसे अधिक निकट निकटता से मेल खाता है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। विभिन्न देशों की पहचान करने के लिए ग्लोब का उपयोग करना जिनके बारे में छात्रों ने सुना होगा। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the best example of students engaging in active learning. निम्नलिखित में से कौन सक्रिय शिक्षण में संलग्न छात्रों का सबसे अच्छा उदाहरण है? तो आपका नाइनटीन्थ का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। छात्र विभिन्न प्रकार के कार्य जो लोग करते हैं के बारे में ब्लैक बोर्ड पर बनाए गए माइंड मैप पर अपने विचार जोड़ते हैं। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, what would be an authentic task with respect to lesson on cooking. खाना पकाने के पाठ के संबंध में एक प्रामाणिक कार्य क्या होगा? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। आपके विद्यालय में एक आग रहित खाना पकाने मेले का आयोजन करना जहां छात्र खाना बनाते हैं और बेचते हैं। Conducting a fireless cooking fair in your school where students make and sell food. आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, in a chapter where sharing feelings one student ask why are you teaching us about feelings in EVS. Which of the below responses best explains the scope of learning this chapter in EVS. भावनाओं को साझा करने के बारे में एक अध्याय में एक छात्र पूछता है, आप हमें ईवीएस में भावनाओं के बारे में क्यों सिखा रहे हो? नीचे दी गई प्रतिक्रियाओं में से कौन सी ईवीएस में इस अध्याय को सीखने के दायरे की सबसे अच्छी व्याख्या करती है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। हम हर समय अन्य लोगों के साथ बातचीत करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति अलग है। समाज में रहने के लिए अपनी और एक दूसरे की भावनाओं को समझना जरूरी है। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, उज़ैरा और शाहमीर विश्व के विभिन्न देशों को देख रहे हैं। उज़ैरा, देखिए इस ग्लोब पर विभिन्न देशों के बीच रेखाएं हैं। क्या ऐसी रेखाएं पृथ्वी पर भी होती हैं? शाहमीर, होना चाहिए। वे इस पुस्तक में भारत के मानचित्र पर हैं। देखिए विभिन्न राज्यों के बीच भी रेखाएं हैं। उपरोक्त पाठ का उपयोग कक्षा पाँच के छात्रों को अक्षांश और देशांतर से परिचित कराने के लिए किया जाता है। इनमें से कौन सा प्रश्न उजैरा और शाहमीर को इन पंक्तियों को बेहतर ढंग से समझने में मदद करेगा? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। ज्यामिति में बिंदुओं को आलेखित करने के लिए आप रेखाओं वाली आलेख पुस्तिका का उपयोग क्यों करते हैं? आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, for the topic historical monuments which of these is a specific specific measurable and attainable learning objective. ऐतिहासिक स्मारक विषय के लिए इनमें से कौन एक विशिष्ट मापने योग्य और प्राप्त सीखने का उद्देश्य है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। छात्र गोलकुंडा किले के निर्माण में प्रयुक्त विभिन्न सामग्रियों को उनके उद्देश्य के आधार पर वर्गीकृत करेंगे। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आप अपनी कक्षा में गोंद की एक बड़ी बोतल लेकर आए हैं ताकि ताकि छात्र आगामी प्रदर्शनी के लिए अपनी परियोजनाओं के लिए उपयोग कर सकें। आपने छात्रों से कहा है कि बोतल समाप्त होने के बाद उसे बदला नहीं जाएगा और उन्हें इसे समझदारी से इस्तेमाल करना होगा। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि छात्रों को सीमित मात्रा में संसाधनों के लिए वैकल्पिक संसाधनों का उपयोग करने के विचार पर संलग्न होने में मदद करेगी? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। छात्रों से उन विभिन्न सामग्रियों को सूचीबद्ध करने के लिए कहें जो चिपचिपी हैं, भले ही वे अपनी परियोजनाओं पर काम कर रहे हों। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the best example of arriving at a specific conclusion using experimentation. निम्नलिखित में से कौन प्रयोग का उपयोग करके किसी विशिष्ट निष्कर्ष पर पहुंचने का सबसे अच्छा उदाहरण है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। यह समझना कि कौन सा द्रव एक प्लेट पर प्रत्येक की एक बूंद डाल एक बूंद डालकर और उसे झुकाकर तेजी से बहता है। Understanding which liquid flows quicker by adding a drop of each on a plate and tilting it.
आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following is the most relevant as a hook और opening for introducing the topic of seasons. ऋतुओं के विषय को प्रस्तुत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन हुक या ओपनिंग के रूप में सबसे अधिक प्रासंगिक है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। विद्यार्थियों को एक टोपी, एक रेनकोट और एक स्वेटर दिखाना और उनसे पूछना कि उन्होंने इनमें से किसका उपयोग किया है। आपका ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन आया था, learning objective student student will be able to apply the concept of communicable versus non-communicable diseases. Which of the following assessment questions best test for the learning objective? सीखने का उद्देश्य छात्र संचारी बनाम गैर संचारी रोगों की अवधारणा को लागू करने में सक्षम होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन प्रश्न इस सीखने के उद्देश्य के लिए सर्वोत्तम परीक्षण करता है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। हम कोविड के प्रसार को रोकने के लिए मास्क का उपयोग क्यों करते हैं, लेकिन मधुमेह के प्रसार को रोकने के लिए नहीं? आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका अपने छात्रों को विभिन्न विश्व धरोहरों स्थलों के बारे में सिखाने और उनकी वास्तुकला, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि आदि को बेहतर ढंग से समझने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सी तकनीकी इस उद्देश्य के लिए सबसे उपयुक्त होगी? तो आपका ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, आभासी वास्तविकता, वर्चुअल रियलिटी। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आया था, the teacher wants to teach the concept of food preservation. Which of the following food item is best suited to teach this concept? शिक्षक खाद्य श्रृंखला की अवधारणा को पढ़ाना चाहता है। निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य पदार्थ इस अवधारणा को सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, चिप्स। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, Miss Vaishnavi is teaching the idea of interdependence of things in the environment using examples from the community. Which of the following example is best suited to teach the concept? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन सही हो जाएगा, वह है फोर्थ, एक नाई या आप बार्बर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम टेंथ जनवरी ctet 2021 paper 1 के फुल थर्टी क्वेश्चंस EVS के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, select from the following the kind of houses that should be made by most of the village people living in the region with heavy rainfall. निम्नलिखित में से चुनिए कि भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में रहने वाले अधिकांश गांव के लोगों द्वारा किस प्रकार के घर बनाए जाते हैं। तो आपका पहले का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ढलवा छतों वाले स्टिल्ट पर मकान, houses on stilt with sloping roofs.
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, name of the lady weight lifter who has won 29 medals in the international events is. अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में 29 पदक जीतने वाली महिला भारोत्तोलक का नाम है। तो आपका दूसरे का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, कर्णम मल्लेश्वरी।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, the pitcher plant that traps and eats frog and insect in found in. वह पौधा जो मेढकों और कीड़ों को फंसाता है और खाता है वह पाया जाता है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मेघालय। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, on your book there is a map of a big city. At the right hand top corner the scale is printed as scale 1 centimetre is equal to 950 metre. If on this map the measured distance between the railway station and the airport is 16.7 centimeter, the actual distance between the between these two places is approximately. आपकी पुस्तक पर एक बड़े शहर का नक्शा है। दाहिने हाथ के शीर्ष कोने पर पैमाने के रूप में मुद्रित किया गया है। पैमाना एक सेंटीमीटर इज इक्वल टू 950 मीटर। यदि इस मानचित्र पर रेलवे स्टेशन और हवाई अड्डे के बीच की दूर बीच की मापी गई दूरी 16.7 सेंटीमीटर है, तो इन दोनों स्थानों के बीच की वास्तविक दूरी लगभग है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, 15.9 किलोमीटर। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, select from the following responsibilities of a group leader whose leads in mountaineering. पर्वतारोहण में नेतृत्व करने वाले समूह के नेता की निम्नलिखित जिम्मेदारियों में से चयन करें। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सी, डी और ई। प्रतिभागियों को अपना बैग ले जाने में मदद करें। एक उपयुक्त जगह खोजें जहां प्रतिभागी रुक सके और आराम कर सके। जो अस्वस्थ हैं उनकी देखभाल करें और समूह के लोग समूह के लिए उचित भोजन की व्यवस्था करें। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, consider the following statements about a tree. एक पेड़ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसमें आप डेजर्ट ओक के बारे में बताना था। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, ए, बी और सी। यह पेड़ एक आम कक्षा की दीवारों जितना लंबा होता है।
इस पेड़ की छतें पानी की मेज तक पहुंचने तक अपनी ऊंचाई से लगभग तीन गुना नीचे जाती हैं। ये पेड़ अपनी सूंड में पानी जमा करते हैं। This tree grows as tall as the walls of common classroom. The roof of this tree go down nearly 30 times its own height till they reach the water table. These trees store water in their trunk. आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, an express train goes from New Delhi to Lucknow via Moradabad. The distance between New Delhi and Lucknow through this route is nearly 504 kilometre. If the train covers this distance in 7 hours, the average speed of the train is metre per second. एक एक्सप्रेस ट्रेन नई दिल्ली से मुरादाबाद होते हुए लखनऊ जाती है। इस मार्ग से नई दिल्ली और लखनऊ के बीच की दूरी लगभग 504 किलोमीटर है। यदि ट्रेन इस दूरी को 7 घंटे में तय करती है तो ट्रेन की औसत गति मीटर प्रति सेकंड है। तो इसमें आपको स्पीड फाइंड करनी थी, तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, 20 मीटर प्रति सेकंड। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, यदि आप भारत के मानचित्र पर एक सीधी रेखा खींचते हैं जो भारत की राजधानी को पश्चिम बंगाल की राजधानी से जोड़ती है, तो दक्षिण तो नई दिल्ली के संबंध में कोलकाता के स्थान की दिशा होगी। तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, दक्षिण पूर्व, साउथ ईस्ट। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, Gregor Mendel was a monk who did experiments for 7 years on 28,000 pea plants in the garden of a monastery. He found that the pea plants have some traits which come in pairs. Select from the following the one which was not found by Mendel. Gregor Mendel एक साधु थे जिन्होंने एक मठ के बगीचे में 28,000 मटर के पौधों पर 7 साल तक प्रयोग किए। उन्होंने पाया कि मटर के पौधों में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जोड़े में आते हैं। निम्नलिखित में से उसका चयन करें जो मेंडल द्वारा नहीं पाया गया। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। अगली पीढ़ी के पौधों में हरे और पीले दोनों रंग से बने मिश्रित नए रंग के बीज होते हैं। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, name a bird which has the following characteristics, a crown on the head and coin of the tail, so many shades of blue top to toil toil. एक पक्षी का नाम बताइए जिसमें निम्नलिखित विशेषताएं हैं, सिर पर मुकुट और पूंछ पर सिक्के रूप से ऊपर से परिश्रम तक नीले रंग के इतने रंग। तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ये सारी विशेषताएं आपकी मोर की होती हैं। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, इंडिया हैज स्टेट्स, भारत में कितने राज्य हैं? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, 28 राज्य और यूनियन टेरिटरीज 8 है, केंद्र शासित प्रदेश।
आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, If you are traveling from Patna to Chandigarh by train taking the shortcut route, the state union territory you are not likely to pass through is. यदि आप सबसे छोटे मार्ग से ट्रेन से पटना से चंडीगढ़ की यात्रा कर रहे हैं तो जिस केंद्र शासित, जिस राज्य केंद्र शासित प्रदेश से आपके गुजरने की संभावना नहीं है वह है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पंजाब। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, a group of three diseases spread by mosquitoes is. मच्छरों के फैलने वाली तीन बीमारियों का समूह है। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, select from the following a group of three eatable which are rich in iron. निम्नलिखित में से तीन खाद्य पदार्थों के समूह का चयन करें जो आयरन से भरपूर हैं। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, आंवला, पालक, गुड़। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, एक अलग देश से एक नया छात्र अपनी कक्षा में शामिल होता है जिसमें मुख्य रूप से स्थानीय छात्र शामिल होते हैं। आप इस अवसर का उपयोग विभिन्न संस्कृतियों में प्रथाओं पर चर्चा करने के लिए करना चाहते हैं, यह महत्वपूर्ण है। तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूर्वाग्रह और रूढ़ियों को कम करें और विविधता को महत्व दें। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following features of Zoom of Zoom app can be used to best demonstrate how can how communication can be done without speaking. Zoom app की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता का उपयोग यह प्रदर्शित करने के लिए किया जा सकता है कि बिना बोले संचार कैसे किया जा सकता है? तो इसमें आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, चैट में जीआईएफ। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास रचनावादी दृष्टिकोण के साथ सबसे अधिक निकटता से मेल खाता है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रदूषकों की उपस्थिति की पहचान करने के लिए नदी के रंग का उपयोग करना। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सक्रिय शिक्षण में संलग्न छात्रों का सबसे अच्छा उदाहरण है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। वर्षों से वाहनों को दर्शाने वाली एक वृत्तचित्र को देखने के बाद वाहनों में देखे गए मतभेदों के कारणों पर चर्चा करें। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, विभिन्न कच्चे माल पर एक पार्ट के संबंध में एक प्रमाणिक कार्य क्या होगा? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। विद्यार्थियों से अपने डेस्क के लिए एक पेंसिल स्टैंड बनाने के लिए कहना जिसमें वे कच्चे माल का चयन करना चाहते हैं जिनका वे उपयोग करना चाहते हैं। आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, आप खेल और खेल पर एक अध्याय पढ़ा रहे हैं। एक छात्र पूछता है, आप हमें ईवीएस में खेलों के बारे में क्यों पढ़ा रहे हैं? नीचे दी गई प्रतिक्रियाओं में से कौन सी ईवीएस में इस अध्याय को सीखने के दायरे की सबसे अच्छी व्याख्या करेगी? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। खेल सदियों से खेले जाते आ रहे हैं।
खेल सदियों से खेले जाते रहे हैं और आपने अपने आसपास बहुत से लोगों को फुर्सत या काम के लिए खेल खेलते हुए देखा है। यह अध्याय आपके परिवेश को बेहतर आपके परिवेश को बेहतर ढंग से समझने में आपकी मदद करने का एक हिस्सा है। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, शाहमीर पृथ्वी के निचले हिस्से की ओर इशारा करते हुए आपके कहने का मतलब है कि यह कोई नहीं, यहाँ कोई नहीं रहता है। उज़ैरा, यहाँ भी लोग रहते हैं, ब्राज़ील और अर्जेंटीना यहाँ हैं। शाहमीर, क्या वहाँ के लोग उल्टा खड़े हैं? ये लोग गिर क्यों नहीं जाते? उपयुक्त पाठ का उपरोक्त पाठ का उपयोग कक्षा पाँच के छात्रों को गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा से परिचित कराने के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण शाहमीर के भ्रम को स्पष्ट करेगा? तो आपका ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ग्लोब के निचले हिस्से में एक पिन चिपका दें। पिन को विभिन्न स्थितियों से देखें। यह दक्षिणी गोलार्ध में उसी तरह है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, for the topic sense organ which of these is a specific measurable and attainable learning objective. आपका इंद्रिय अंगों विषय के लिए इनमें से कौन एक विशिष्ट मापने योग्य और प्राप्त सीखने का उद्देश्य है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। छात्र भोजन इकट्ठा करने के लिए जिस इंद्रिय अंग पर भरोसा करते हैं उसके आधार पर जानवरों को दी गई सूची को वर्गीकृत करें। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आप अपनी कक्षा में गोंद की एक बड़ी बोतल लेकर जाएं, बड़ी बोतल लेकर आए हैं ताकि छात्र आगामी प्रदर्शनी के लिए अपनी परियोजना परियोजनाओं के लिए उपयोग कर सकें। आपने छात्रों से कहा है कि बोतल समाप्त होने के बाद उसे बदला नहीं जाएगा और उन्हें इसे समझदारी से इस्तेमाल करना होगा। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि छात्रों को उन संसाधनों के संरक्षण पर संलग्न करने में मदद करेगी जिन्हें वापस नहीं लाया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। छात्रों को एक सामान्य रजिस्टर में लिखने के लिए कहें कि उन्होंने हर बार कितने चम्मच गोंद लिया और कब और क्यों। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the best example of arriving at a specific conclusion using experimentation. निम्नलिखित में से कौन प्रयोग का उपयोग करके किसी विशिष्ट निष्कर्ष पर पहुंचने का सबसे अच्छा उदाहरण है? आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। यह समझना कि आप चाय के ऊपर हवा उड़ाते हैं तो एक गर्म तो एक गर्म कप चाय ठंडी क्यों हो जाती है।
आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following is least relevant as a hook और opening for introducing the topic of seasons. ऋतुओं के बारे में या ऋतुओं के विषय को प्रस्तुत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन हुक या ओपनिंग के रूप में सबसे कम प्रासंगिक है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। विद्यार्थियों को सैर पर ले जाना और उनसे यह वर्णन करने के लिए कहना कि आने वाले मौसम में पौधे कैसे बदलेंगे। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, सीखने का उद्देश्य छात्र संचारी और गैर संचारी रोगों के बीच के अंतर को समझेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन प्रश्न इस सीखने के उद्देश्य के लिए सर्वोत्तम परीक्षण करता है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। सामान्य सर्दी का संचरण मधुमेह से किस प्रकार भिन्न है? आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका एक व्यापक रूप से स्वीकृत कंप्यूटर प्रोग्राम का उपयोग करती है जो अपने छात्रों को पृथ्वी के विभिन्न पहलुओं से सीखने, सिखाने के लिए उपग्रह इमेजनरी, इमेजनरी के आधार पर पृथ्वी का थ्री डी प्रतिनिधित्व प्रस्तुत करता है। पारंपरिक मानचित्र पुस्तकों की तुलना में एक निर्देशात्मक उपकरण के रूप में इस एप्लीकेशन का क्या लाभ है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। यह छात्रों को परिदृश्य को बेहतर ढंग से समझने में मदद करता है। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आया था, a teacher brings two potted plants to class, rose and ginger. Which of the following topics can be demonstrated using these plants? एक शिक्षक कक्षा में दो गमले और दो गमले वाले पौधे लाता है, गुलाब और अदरक। निम्नलिखित में से कौन सा विषय इन पौधों का उपयोग करके प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। पौधों में फैला बीज, सीड स्प्रेड इन प्लांट्स। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, Mister Suhas is teaching the idea of interdependence of things in the environment using examples from the community. Which of the following example is best suited teach the concept? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आटी शॉप। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आज हम इलेवेंथ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस EVS के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, the most liked food of the people of which of the following two states of our country is idli, vada, dosa, sambar, coconut chutney. हमारे देश के निम्नलिखित दो राज्यों में से किस राज्य के लोगों का पस-, लोगों का सबसे पसंदीदा भोजन इडली, वड़ा, डोसा, सांभर, नारियल की चटनी है? तो आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, यदि कोई व्यक्ति सबसे छोटे मार्ग से मुंबई से चंडीगढ़ तक ट्रेन से यात्रा करता है तो ट्रेन के आने की संभावना नहीं है। तो आपका दूसरे का ऑप्शन दूसरा ही सही हो जाएगा, पंजाब। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, एक शिविर में, एक शिविर में एकत्रित छात्रों के समूह में एक लड़की द्वारा की, लड़की द्वारा दिए गए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मैं एक ऐसे शहर से आई हूँ जो एक पहाड़ी क्षेत्र है। हमारे यहाँ हमारे यहाँ भारी बारिश होती है और बर्फबारी भी होती है। जब बहुत ठंड होती है तो हम धूप में बैठना पसंद करते हैं। हमारे घर पत्थर या लकड़ी के बने हैं। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, the distance between New Delhi station and Kanpur railway station is 432 kilometre. A train starting on 18/12/2021 at 23.45 hours from New Delhi railway station reaches New Delhi railway station on nineteen point nineteen twelve twenty twenty one at 7.45 hours. The average speed of the train during journey is. New Delhi railway station और कानपुर रेलवे स्टेशन के बीच की दूरी 432 किलोमीटर है। एक ट्रेन 18/12/2021 को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से 11:45 बजे शुरू होकर 19/12/2021 को 7:45 बजे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचती है। यात्रा के दौरान ट्रेन की औसत गति है, तो इसमें आपको एवरेज स्पीड फाइंड करनी थी। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, 15 मीटर पर सेकेंड। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से दो जानवरों के एक समूह का चयन करें जहां सामने के दांत जीवन भर बढ़ते रहते हैं, इसलिए उन्हें अपने दांतों को बहुत लंबा होने से बचाने के लिए चीज़ों को कुतरने, कुतरते रहना पड़ता है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, चूहा और गिलहरी। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, कन्नौज इज आ, आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, Kannauj is a district which is famous throughout India for its इत्र। This district is a part of. Kannauj एक ऐसा जिला है जो अपनी यात्रा के लिए पूरे भारत में प्रसिद्ध है। यह जिला का एक हिस्सा है। तो सिक्स्थ का ऑप्शन आपका फोर्थ सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। ये तो आंसर सबको ही पता होगा। सेवेंथ का, सेवेंथ क्वेश्चन आया था आपका, sand dunes are found in, रेत के टीले पाए जाते हैं। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, अबू धाबी एंड अफगानिस्तान।
आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, Bhopal is due north of Bangalore and Gandhinagar is due west of Bhopal. The direction of Bangalore with respect to Gandhinagar is. Bhopal Bangalore के उत्तर में है और गांधीनगर भोपाल के पश्चिम में। गांधीनगर के संबंध में बेंगलोर की दिशा है। तो यह क्वेश्चन आपका दिशा संबंधित था, तो आपका एट्थ का ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा, दक्षिण पूर्व, साउथ ईस्ट। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, select correct statement from the following about bronze. कांस्य के बारे में निम्नलिखित में से सही कथन का चयन करें। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। यह कॉपर और टिन की मिश्र धातु है। It is an alloy of copper and tin. आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, select from the following a match which does not provide the correct way of preservation of the correspondence food items. निम्नलिखित में से एक मैच का चयन करें जो संबंधित खाद्य पदार्थ के संरक्षण का सही तरीका प्रदान नहीं करता है। तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, दूध पनीर, मिल्क पनीर। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, in which part of our country the big the big cone shaped tents used for living are known as rebu and the place in which animals are kept are called lekha. हमारे देश के किस भाग में रहने के लिए उपयोग किए जाने वाले बड़े शंकु के आकार के तंबू को रेबू के नाम से जाना जाता है और जिस स्थान पर जानवरों को रखा जाता है उसे लेखा कहा जाता है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, लेह एंड लद्दाख, लेह और लद्दाख। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, in our country there are, हमारे देश में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, आठ केंद्र शासित प्रदेश। आपका थर्टीन क्वेश्चन आया था, select from the following a group of three states all having their coast on the Arabian Sea. निम्नलिखित में से तीन राज्यों के एक समूह का चयन करें जिसमें सभी तट अरब सागर में स्थित हैं। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र। आपका फोर्टीन क्वेश्चन आया था, Chhau is the folk dance from of the common people of. Chhau किस राज्य के आम लोगों का लोक नृत्य है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ये छत्तीसगढ़ राज्य का है। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, consider the following statements about the earthworms, the true the true statements are. केचुआ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, सत्य कथन है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ए, बी और डी। केचुए खेतों में सुरंग बनाते हैं जो हवा और पानी को मिट्टी में आसानी से पहुंचाते हैं। केचुए नीचे खुदाई करके मिट्टी को नरम करते हैं। केचुए की बूंदें मिट्टी में खाद डालती हैं।
आपका सिक्सटीन क्वेश्चन आया था, the advantages of teaching EVS is teaching EVS in blended hybrid learning mode are. मिश्रित हाइब्रिड लर्निंग मोड में ईवीएस पढ़ाने के फ़ायदे हैं। तो आपका सिक्सटीन का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए बी और डी। ए ए बी और डी। छात्र कहीं से भी ऑनलाइन कक्षा में शामिल हो सकते हैं। छात्रों को शिक्षक और साथियों के साथ आमने सामने बातचीत करने का मौका मिलता है। छात्र संबंधित गतिविधियों के साथ अपने ऑनलाइन सीखने को पूरा करने में सक्षम हैं। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is a feature of synchronous online teaching of EVS through video conferencing app. निम्नलिखित में से कौन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप के माध्यम से ईवीएस के तुलना तुल्यकालिक ऑनलाइन शिक्षण की एक विशेषता है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। शिक्षक और छात्र वास्तविक समय में बातचीत करने में सक्षम हैं। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, स्वाति कक्षा फोर्थ की एक ईवीएस शिक्षिका है। घास, बांस, गुलाब, केला, ताड़ के पेड़ जैसे विभिन्न प्रकार के पौधों का एक वीडियो दिखाती है और अपने छात्रों के साथ सभी पौधों में पत्तियों, तनों, तने और फूलों के साथ पौधों के आकार के बारे में चर्चा करती है। इस विधि का सबसे उपयुक्त उद्देश्य विद्यार्थियों का ध्यान इस ओर आकर्षित करना है। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। पौधों की श्रेणी में मौजूद विभिन्नताओं को देखें। Observe variation presents within the category of plants. आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, भोजन विषय पढ़ाते समय एक ईवीएस शिक्षिका रीता अपने कक्षा फिफ्थ के छात्रों से विभिन्न पड़ोसी घरों में खाद्य संरक्षण विधियों का पालन करने के लिए विभिन्न तरीकों के बारे में सर्वेक्षण करने के लिए कहती है। इस सर्वेक्षण के सबसे उपयुक्त उद्देश्य होंगे। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए, सी और डी। छात्रों को विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील संवेदनशील बनाना, समुदाय के प्रत्यक्ष जानकारी एकत्र करने का अवसर प्रदान करना, समुदाय के साथ बातचीत करने का अवसर प्रदान करना। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, which of these are objective of teaching EVS at primary stage according to the present curriculum, choose the correct option. वर्तमान पाठ्यक्रम के अनुसार प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन को पढ़ाने के लिए पढ़ाने के उद्देश्य कौन से हैं, सही विकल्प चयन करें। तो आपका बीस का दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए और बी। प्राकृतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक वातावरण के बीच संबंधों का पता लगाने और समझने के लिए छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए, छात्रों में पर्यावरण के मुद्दों के बारे में जागरूकता विकसित करने के लिए। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए और बी।
आपका ट्वेंटी फिफ्थ आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, an EVS teacher should keep in mind the following criteria to make groups for conducting an activity. एक ईवीएस शिक्षक को गतिविधि आयोजित करने के लिए समूह बनाने के लिए निम्नलिखित मानदंडों को ध्यान में रखना चाहिए। तो आपका इक्कीस का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। समूहों के बीच सहयोग और भागीदारी के आधार पर समूह बनाएं। Make groups based on the cooperation and participation among groups. आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, the nature of EVS curriculum at the primary level is. प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पाठ्यक्रम की प्रकृति है। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, समावेशी, प्रासंगिक, विषयगत, इंक्लूसिव, कॉन्टेक्चुअल, थीमेटिक। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, ईवीएस अवधारणाओं को पेश करने के लिए कहानियों का चयन करते समय एक शिक्षक को निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। सही विकल्प चुनें। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी और डी। कहानियों को किसी भी अवधारणा के बारे में कोई गलतफहमी पैदा नहीं करनी चाहिए। कहानियों को लिंग, जाति, धर्म और अन्य सामाजिक समूहों से संबंधित किसी भी रूढ़िवादिता को चित्रित नहीं करना चाहिए। कहानियों कहानियाँ ऐसी होनी चाहिए कि छात्र उनसे संबंधित हो सके। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, an EVS teacher will ask her students to do which of the following activities to include mapping skills in them. एक ईवीएस शिक्षक अपने छात्रों से मानचित्रण कौशल विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने के लिए कहेगा? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी। मानचित्र पर कार्डिनल दिशाओं का पता लगाना, बिना मापे हुए मानचित्र बनाना, स्वचित्रित मानचित्रों के लिए प्रतीकों प्रतीकों का उपयोग करना, मानचित्र की व्याख्या करने के लिए मानवीकृत मानकीकृत सार्वभौमिक प्रतीकों का उपयोग करना। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस शिक्षक एक कर एक ईवीएस शिक्षक एक चर्चा के दौरान बताते हैं कि राजस्थान के गांवों में लोगों ने अपने घर स्थानीय रूप से उपलब्ध सामग्रियों से बनाए हैं, जबकि मुंबई जैसे शहरों में लोग लोगों का घर बनाने के लिए सीमेंट, ईंट, कांच और टाइल जैसी सामग्री खरीदते हैं। इस चर्चा के आकलन के लिए सीखते सीखने के परिणाम हैं। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, तुलना और विश्लेषण, comparing and and comparing and analysis. आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस शिक्षक चाहता है कि उसके छात्र पानी की बर्बादी में योगदान करने वाले लोगों की विभिन्न दैनिक गतिविधियों का पता लगाएं। इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सबसे उपयुक्त रणनीति है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा।
एक परिवार द्वारा प्रतिदिन उपयोग किए जाने वाले पानी की मात्रा का अनुमान। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following is an integral components of environmental education at the primary level. निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण शिक्षा का एक अभिन्न अंग है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बच्चों का वातावरण। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस शिक्षक के रूप में आप प्राथमिक कक्षाओं के छात्रों के लिए पाठ्य पुस्तक के चयन में किस मानदंड को सबसे महत्वपूर्ण मानेंगे? सही विकल्प का चयन करें। तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और डी। पाठ्य पुस्तक में लिंग, जाति, वर्ग और धर्म से संबंधित कोई रूढ़िवादिता नहीं होनी चाहिए। पाठ्य पुस्तक सचित्र और देखने में आकर्षक होनी चाहिए। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following resources will be most appropriate to teach gender stereotypes to students of class fifth. कक्षा पाँचवीं के छात्रों को जेंडर रूढ़िवादिता सिखाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन सबसे उपयुक्त होगा? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सदस्यों के बीच काम के आवंटन का पता लगाने के लिए घरों में सर्वेक्षण। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, as an EVS teacher you have to give details of your students level and proficiency in process skills in his report card, which reporting method will be most appropriate. एक ईवीएस शिक्षक के रूप में आपको अपने छात्रों के स्तर और प्रक्रिया कौशल में दक्षता का विवरण उनके रिपोर्ट कार्ड में देना होगा। कौन सी रिपोर्टिंग कौन सी रिपोर्टिंग पद्धति सबसे उपयुक्त होगी? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रेटिंग स्केल्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम ट्वेल्थ जनवरी को हुए CTET 2021 paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस ईवीएस के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, the fruits vegetables that were grown in India long ago are. Bharat में पहले उगाए जाने उगाए गए फल सब्जियां हैं। तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, आम और केला।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, Alex lives in Kerala, he is likely to grow which of the following in his courtyard. Kerala में रहता है, उसके कोर्टयार्ड में निम्नलिखित में से क्या उगाने की संभावना है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन, आपका सेकंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, नारियल और टैपियोका।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, animals insects which find others of their own group by smell are. वे जानवर कीड़े जो गंध के द्वारा अपने ही समूह के अन्य लोगों को ढूंढते हैं वे हैं। तो आपका थर्ड का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, चींटियाँ, मधुमक्खियाँ, रेशम कीट। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, Shabana suggest her father to conserve petroleum based fuels to go from one place to another and he agreed happily. He will prefer to go by. Shabana ने अपने पिता को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पेट्रोलियम आधारित ईंधन के संरक्षण का सुझाव दिया। वह खुशी खुशी राजी हो गए। वह जाना पसंद करेंगे। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, साइकिल और मेट्रो रेल से। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, Samar has to select food items which are not plant based for for a project, he will choose. Samar को उन खाद्य पदार्थों का चयन करना है जो किसी परियोजना के लिए संयंत्र आधारित नहीं है, वह चुनेगा। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, दूध, शहद और अंडे। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, which of the following articles are made by a blacksmith. निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु एक लोहार द्वारा बनाई जाती है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ट्रॉवेल, आरी, कुल्हाड़ी। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, A mother has to choose indoor games to play with her daughter who is unable to go out of her home because of leg injury. She will choose. एक माँ को अपनी बेटी के साथ खेलने के लिए इंडोर खेलों का चयन करना पड़ता है जो पैर की चोट के कारण अपने घर से बाहर जाने में असमर्थ है, वह चुनेगी। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, कैरम बोर्ड, शतरंज, ताश खेलना, carrom board, chess, playing cards. आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, which of the following groups of state has a coast with Arabian Sea. तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, Gregor Mendel is a famous for his experiments with peas. Which of the following were his observations regarding peas seeds of next generation if seeds of the parent plants were green and yellow. Gregor Mendel मटर के साथ अपने प्रयोगों के लिए प्रसिद्ध हैं। यह मूल पौधों के बीज हरे और पीले होते हैं। तो अगली पीढ़ी के मटर के बीजों के बारे में उनका निम्नलिखित में से क्या अवलोकन है? तो आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अधिक पौधों में पीले बीज थे। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following substance dissolve in water. तो आप निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पानी में घुल जाते हैं? तो आपका टेंथ का ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट फोर्थ, चीनी, सिरका, नमक, शुगर, विनेगर, सॉल्ट। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, the structure use traditionally to harvest rain water in our country is. हमारे देश में वर्षा जल संचयन के लिए परंपरागत, परंपरागत रूप से उपयोग की जाने वाली संरचना डैश है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, स्टेप वेल, बावड़ी। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is true statement For astronaut travelling in spaceship. अंतरिक्ष यान में यात्रा करने वाली अंतरिक्ष यात्रियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। उन्हें एक जगह पर रहने के लिए खुद को बांधना पड़ता है। आपका थर्टींथ का क्वेश्चन आया था, आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following players is a para athlete who is symbol of grit and determination. निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी एक पैरा एथलीट जो धैर्य और दृढ़ संकल्प का प्रतीक है? तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, दीपा मलिक। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, नागरकोइल एक्सप्रेस तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस को ग्यारह पचास अहमदाबाद से रवाना हुई। ट्रेन ने दूरी तय करने में कितना समय लिया? तो आपको इसमें टाइम बताना है, तो आपका फोर्टीन का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, उनतीस घंटे पचपन मिनट। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, Harpreet went on a trip with family to Punjab, Bihar and Maharashtra and collected artwork from those states. Identify Harpreet collection from the following below below. Harpreet परिवार के साथ पंजाब, बिहार और महाराष्ट्र की यात्रा पर गए और उन राज्यों से कला का काम एकत्र किया। नीचे दिए गए विकल्पों में से हरप्रीत के संग्रह को पहचानिए। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, फुलकारी, मधुबनी, वारली। मधुबनी पेंटिंग तो आपने सुना होगा, बिहार की बहुत फेमस पेंटिंग है। आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आया था, एक अलग राज्य का एक न, एक अलग राज्य का एक नया लड़का आपकी कक्षा में शामिल होता है जिसमें मुख्य रूप से स्थानीय छात्र होते हैं। आप इसे छात्रों को अनुकूलन के बारे में सिखाने के अवसर के रूप में उपयोग करना चाहते हैं। इनमें से कौन सी गतिविधि इस उद्देश्य के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। कक्षा में नए छात्र के जीवन में विभिन्न परिवर्तनों के बारे में चर्चा करें और उन्होंने उन्हें कैसे संभाला। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following features of a video conferencing app can be used to best demonstrate how can communication be done without speaking. Video conferencing app की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता का उपयोग यह प्रदर्शित करने के लिए किया जा सकता है कि बिना बोले संचार कैसे किया जा सकता है? तो आपका सेवनटीन्थ का थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, चैट में G I F, G I F in chat. आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following exercises most closely align with the constructivist approach. निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास रचनावादी दृष्टिकोण के साथ सबसे अधिक निकटता से मेल खाता है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। प्रदूषकों की उपस्थिति की पहचान करने के लिए नदी के रंग का उपयोग करना।
आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the best example of students engaging in active learning. निम्नलिखित में से कौन सक्रिय शिक्षण में संलग्न छात्रों का सबसे अच्छा उदाहरण है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। छात्र जोड़ियों में पारंपरिक शिल्प के पतन के शिल्पकारी की आजीविका पर पड़ने वाले प्रभाव पर चर्चा करते हैं। Students in pairs discuss the impact of decline of traditional crafts on the livelihood of the craftsman. आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, what would be an authentic task with respect to lesson on availability of water. पानी की उपलब्धता पर एक पाठ के संबंध में एक प्रामाणिक कार्य होगा। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। छात्रों को अपने परिवारों के साथ चर्चा करने और पानी के संरक्षण के लिए कुछ आदत बदलने के लिए कहना। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, आप बहरेपन और गूंगेपन की अक्षमता और बिना बोले संवाद कैसे करें, इस बारे में एक अध्याय पढ़ा रहे हैं। एक बच्चा पूछता है, हम सब बोल सकते हैं तो हम ईवीएस में क्यों पढ़ रहे हैं? नीचे दी गई प्रतिक्रियाओं में से कौन सी ईवीएस में इस अध्याय को सीखने के दायरे की सबसे अच्छी व्याख्या करती है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। हम सभी की अलग-अलग क्षमताएं और बाधाएं हैं। कुछ लोगों के पास विशिष्ट चुनौतियां होती हैं जहां वे सुन या बोल नहीं सकते। हमें यह समझने की ज़रूरत है कि उनके साथ कैसे संवाद किया जाए और समावेशी कैसे बने। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, उज़ैरा और शाहमीर विश्व के विभिन्न बिंदुओं को देख रहे हैं। शाहमीर, देखिए ये हैं अमेरिका, अफ्रीका। अरे अंतरिक्ष कहाँ है? उज़ैरा, आकाश, तारे, सूर्य और चंद्रमा ये सब अंतरिक्ष में हैं। शाहमीर, हाँ मुझे पता है। सुनीता विलियमसन एक अंतरिक्ष यान में गई थी। मैंने टीवी पर देखा कि वह वहाँ से धरती को देख सकती है। उज़ैरा, हाँ वहाँ से पृथ्वी इस ग्लोब जैसी दिखती है। उपर्युक्त पाठ का उपयोग कक्षा पाँच के छात्रों को अंतरिक्ष अंतरिक्ष की अवधारणा से परिचित कराने के लिए किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न शाहमीर के प्रश्न को हल करने में मदद करेगा? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। यदि आप सूर्य, चंद्रमा और तारों के कटआउट बनाते हैं तो आप उन्हें कहाँ रखेंगे? If you made cutouts of the sun, moon and stars, where would you keep them? आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, for the topic dams built on rivers, which of these is a specific measurable and attainable learning objective. नदियों पर बने बांध विषय के लिए इनमें से कौन एक विशिष्ट मापने योग्य और प्राप्त सीखने का उद्देश्य है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। छात्र उन नकारात्मक प्रभावों को सूचीबद्ध करेंगे जो बांधों के निर्माण के दौरान मानव बस्तियों का सामना करते हैं। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आप आगामी प्रदर्शनी के लिए अपनी परियोजनाओं में विद्यार्थियों के उपयोग के लिए पंद्रह चार्ट पेपर अपनी कक्षा में लाए हैं। आपने छात्रों से कहा कि चार्ट पेपर समाप्त होने के बाद उन्हें बदला नहीं जाएगा और उन्हें इसका बुद्धिमानी से उपयोग करना होगा। नीचे दी गई गतिविधियों में से कौन सी गतिविधि छात्रों को सीमित आपूर्ति वाले संसाधनों का विवेकपूर्ण साधनों को विवेकपूर्ण उपयोग करने के विचार में संलग्न होने में कम से कम मदद मिलेगी? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। उन परियोजनाओं पर चर्चा करना जिन्हें चार्ट पेपर की आवश्यकता नहीं है और वे अभी भी विज्ञान प्रदर्शनी के लिए अच्छे विकल्प कैसे हो सकते हैं। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, प्रयोग हमें विशिष्ट निष्कर्ष प्रदान करने की अनुमति देता है। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि छात्रों के लिए प्रयोग का उपयोग करके एक विशिष्ट निष्कर्ष पर पहुंचना सीखने के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आसपास के तापमान और पानी के वाष्पीकरण के बीच संबंध को समझना। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of which of the following is most relevant as opening for introducing the topic of inherited and acquired traits. निम्नलिखित में से कौन विरासत में प्राप्त और अर्जित लक्षणों के बीच को पेश करने के लिए उद्घाटन के रूप में सबसे अधिक प्रासंगिक है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। क्या आप अपने और अपने माता-पिता के बीच कोई समानता पाते हैं? आपका ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन आया था, सीखने का उद्देश्य छात्र फसलों पर खरपतवार के प्रभाव को समझा सकेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन इस सीखने के उद्देश्य के लिए सबसे अच्छा परीक्षण करता है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। उर्वरक लगाने के बाद भी पौधों की वृद्धि रुकने का क्या कारण हो सकता है? आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक एक ऑनलाइन संसाधन का उपयोग करता है जो प्राकृतिक आपदाओं जैसे ज्वालामुखी, भूकंप, भूस्खलन इत्यादि पर एनिमेटेड वीडियो प्रदान करता है, ये समझने के लिए कि नीचे दिए गए टूल का सबसे अच्छा उपयोग किया जा सकता है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। इन घटनाओं को जन्म देने वाले कारक। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, the teacher wants to teach the concept of food preservation, which of these following which of the following food items is best suited to teach this concept. शिक्षक खाद्य संरक्षण की अवधारणा को पढ़ाना चाहता है, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य पदार्थ इस अवधारणा को सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मुरब्बा जैम। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, Mister Debjyoti Mister Debjyoti is teaching the idea of interdependence of things in the environment using examples from the community. Which of the following examples is best suited to teach the concept? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, आ ग्रॉसरी स्टोर, एक किराने की दुकान। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।
आज हम twenty first January ctet paper one के फुल थर्टी क्वेश्चन EVS के करेंगे।
तो आपका इसमें पहला क्वेश्चन आया था, हमारे देश के निम्नलिखित में से किस एक भाग में अधिकांश लोग अपने आंगन में टैपियोका और नारियल उगाते हैं और इनका उपयोग करके वे अपना स्वादिष्ट भोजन तैयार करते हैं? तो ये काम केरल के लोग करते हैं। इसका option first will be correct.
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, पक्षियों की एक ऐसी विशेष प्रजाति का नाम जिसका नर पक्षी कई सुंदर घोंसले बनाता है और मादा पक्षी अपने अंडे देने के लिए एक घोंसला चुनती है। तो इसका option four will be correct, weaver bird, बुनकर पक्षी या वीवर पक्षी। आपका थर्ड क्वेश्चन दिशा से रिलेटेड था, डायरेक्शन बेस्ड था। आपका घर एक्स पर स्थित है और आपके पिता की दुकान वाई पर स्थित है। हालांकि आपके पिता की दुकान ठीक विपरीत है, लेकिन आप बीच में गहरी न, गहरी नहर के कारण सीधे नहीं जा सकते, इसलिए आप पहले 200 मीटर दक्षिण की ओर जाते हैं, फिर 150 मीटर लंबा पुल जो कि है पूर्व की ओर, और अंत में आप पिता की दुकान पर पहुँचे जो उत्तर की ओर 200 मीटर पर है। वाई के संदर्भ में आपके घर की न्यूनतम दूरी और उसकी दिशा क्रमशः है। तो जो इसका ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका फर्स्ट। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, एक डॉक्टर ने एक व्यक्ति को एक डॉक्टर ने एक व्यक्ति को दवा के साथ रोजाना हरी पत्तीदार सब्जियां, आंवला और गुड़ खाने की सलाह दी। तो आपको बताना था कि वह किससे पीड़ित है। तो इसका option first is correct, anaemia से पीड़ित है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, bronze is a alloy whose main constituents are, कांस्य एक मिश्र धातु है जिसके मुख्य घटक है। तो इसका ऑप्शन सेकंड इज करेक्ट, तांबा और टिन, कॉपर एंड टिन। आपका sixth question statement statement related था, इसमें आपके फोर स्टेटमेंट्स दिए गए थे और बताना था कि आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो अबाउट पश्मीना, तो आपका जो सिक्स्थ का option fourth will be correct. एक पश्मीना शॉल छः स्वेटर जितना गर्म होता है। जिन बकरियों से नरम पश्मीना ऊन एकत्र की जाती है वे पाँच हज़ार मीटर पाँच हज़ार मीटर के बहुत ऊंचे पहाड़ों पर पाई जाती है। बकरी के शरीर पर गर्म बालों का एक कोट उगता है और उसे अत्यधिक ठंड से बचाता है। तो आपका fourth option A B C correct होंगे।
एंड आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, भुज। गुजरात में आए भूकंप में किस वर्ष एक हज़ार लोग मारे गए थे? तो आपका सेवेंथ का क्वेश्चन का ऑप्शन होगा सेकंड, 2001। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, हमारे देश की राजधानी के स्थान के संबंध में हिमाचल प्रदेश की राजधानी और मध्य प्रदेश की राजधानी स्थित है। तो ये भी आपका डायरेक्शनल क्वेश्चन था, तो इसका एट्थ का option first will be correct, उत्तर और दक्षिण। आपका नाइन्थ क्वेश्चन था, शिमला में रहने वाला एक व्यक्ति अपने भोपाल और फिर गांधीनगर जाना चाहता है, उसकी यात्रा की दिशा सबसे पहले होगी। तो ये भी आपका डायरेक्शनल था, तो आपका इसका option third will be correct, दक्षिण और फिर पश्चिम की ओर। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, हमारे देश का वह राज्य या संघ राज्य क्षेत्र जिसका अरब सागर पर तट है। तो टेंथ का option second will be correct, Karnataka. आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, चेराव नामक एक विशेष प्रकार का नृत्य के लोगों द्वारा किया जाता है। ये सारे आपके, आप एन सी ई आर टी पढ़िए, एन सी ई आर टी में ये सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए गए हैं, गिवन हैं। तो ये सारे हमारे एट तक के एन सी ई आर टी से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपका इलेवेंथ का जो ऑप्शन करेक्ट है वह है आपका सेकंड, मिजोरम। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, भारत के मानचित्र पर यदि हम कोलकाता से पुडुचेरी तक एक सीधी रेखा ए बी खींचते हैं तो बिंदु बी के संबंध में बिंदु ए की दिशा क्या होगी? ये भी आपका डायरेक्शनल बेस था, तो आपका ट्वेल्थ का फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट, उत्तर पूर्व, नॉर्थ ईस्ट। आपका थर्टीन आपका थर्टीन क्वेश्चन आया था, उस महिला एथलीट का नाम बताइए जिसने 12 साल की उम्र में भारोत्तोलन शुरू किया, 130 किलो वजन उठाने में सफल रही और अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में उनतीस पदक जीते। तो आपका इसका option fourth is correct, Karnam Malleswari. आपका फोर्टीन क्वेश्चन आया था, एक पर्यटक 10 नवंबर 2001 को एर्नाकुलम टाउन से वडोदरा के लिए ट्रेन में चढ़ा। ट्रेन एर्नाकुलम टाउन से 10:40 रवाना हुई और 12 नवंबर 2021 को 2:10 पर बड़ोदरा पहुंची। यदि दोनों शहरों के रेलवे स्टेशनों के बीच की दूरी अठारह सौ छियानवे किलोमीटर है तो यात्रा के दौरान औसत दौरान ट्रेनों की औसत गति फाइंड करनी थी। तो ये आपका टाइम डिस्टेंस स्पीड वाला क्वेश्चन है, आप इसको फाइंड करेंगे तो आपका फोर्टीन का ऑप्शन फोर्टीन का ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा। आपकी स्पीड जो आएगी औसत एवरेज स्पीड आएगी वो आएगी forty eight kilometre per hour.
आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, मसालों का एक समूह जिसका प्रत्येक सदस्य केरल में उगाया जाता है। तो जो फिफ्टींथ का ऑप्शन करेक्ट है वह है आपका सेकंड, तेज पत्ता, काली मिर्च, इलायची। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, ईवीएस के संबंध में बच्चा अपने परिवेश को देखता है या in relation to EVS the child looks at his environment. तो आपका सिक्सटीन का option second will be correct, समग्र रूप में। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, curriculum of EVS has been designed, EVS का पाठ्यक्रम तैयार किया जाता है। तो आपका सेवनटीन्थ का option third is correct. On themes, आप बुक ओपन कीजिएगा आप एन सी आर टीज़ वगैरह की, तो वो थीम्स पर ही उन, उनके ऊपर थीम्स पे ही वो पार्ट दिए गए हैं पाठ्यक्रम, वो तो बेसिकली वही पूछा गया था। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, एन सी एफ 2005 कक्षा थर्ड से फिफ्थ तक के ईवीएस को ऐसे विषय के रूप में देखता है जो कि अवधारणाओं और मुद्दों को एकीकृत करता है। तो एटीन्थ का ऑप्शन आपका थर्ड is correct. विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, ईवीएस शिक्षक को अपनी ईवीएस कक्षा में निम्नलिखित में से किस चुनौती का सामना करना पड़ सकता है? तो नाइनटीन्थ का फोर क्वेश्चन is, nineteenth का फोर ऑप्शन is correct, केवल A B C, A B C. उसकी कक्षा के बहुसांस्कृतिक आयाम, प्रत्येक छात्र की भावना और हर किसी का समुदाय, संस्कृति और जीवन शैली। तो ऑप्शन आपका फोर्थ is correct. आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पढ़ाने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य है। तो इसका जो ऑप्शन करेक्ट था वो था दूसरा, छात्रों को उनके पर्यावरण का, छात्रों को उनके पर्यावरण का पता लगाने के लिए बहुत जगह प्रदान करें या अवसर प्रदान करें। Provide lot of space to students to explore his or her environment. आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, family and friends in EVS curriculum is, EVS पाठ्यक्रम में परिवार और मित्र हैं। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का option first will be correct, theme. आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, meaningful EVS learning can only be made possible if, अर्थपूर्ण शिक्षा, अर्थपूर्ण ईवीएस अधिगम तभी संभव हो सकता है। तो इसका ऑप्शन फर्स्ट is correct, विद्यार्थियों के स्थानीय अनुभव विद्यालय के अनुभव से संबंधित होते हैं।
आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, in the EVS, in the learning of EVS activities conducted by the teacher should be followed by dash for authentic and meaningful learning. EVS सीखने में प्रमाणित और सार्थक सीखने के लिए शिक्षकों द्वारा संचालित गतिविधियों का डैश द्वारा पालन किया जाता है। तो ट्वेंटी थर्ड का जो ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका पहला, डिस्कशन, चर्चा, वाद विवाद, चर्चा। ट्वेंटी फोर्थ का क्वेश्चन जो आया था वो था आपका learning through group activities is performed in EVS classes because समूह गतिविधियों के माध्यम से सीखना ईवीएस कक्षाओं में किया जाता है क्योंकि, तो इसका जो ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका थर्ड, यह छात्रों के बीच साथियों और सामाजिक शिक्षा प्रदान करता है और सुधारता है। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following indicates skill process process in learning of EVS. निम्नलिखित में से कौन ईवीएस सीखने में कौशल प्रक्रिया को इंगित करता है? जो ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका फर्स्ट, वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन। आपका ट्वेंटी सिक्स जो क्वेश्चन आया था वो था छात्रों द्वारा ईवीएस सीखने में माता-पिता और समुदाय की भागीदारी को बढ़ावा देने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य है। तो ट्वेंटी सिक्स का जो ऑप्शन करेक्ट था वो था आपका फर्स्ट, शिक्षकों को छात्र की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि जानने का अवसर प्रदान करना। आपका जो ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन आया था वह था प्राथमिक स्तर पर ईवीएस कक्षा में चुनौतियों और मुद्दों को बहुत अच्छी तरह से संबोधित किया जा सकता है। तो ट्वेंटी सेवन का जो ऑप्शन करेक्ट था वो था बहस के बाद चर्चा, डिबेट फॉलोड बाय डिस्कशन। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, qualitative assessment of children learning in EVS can be done by. EVS में बच्चों के सीखने का गुणात्मक मूल्यांकन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो ट्वेंटी फर्स्ट का option first will be correct, केवल ए और बी। बच्चों के बीच विचारों का रिकॉर्ड, अवलोकन रिपोर्ट एंड प्रक्रिया कौशल का अवलोकन। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is a formative assessment tool in EVS. निम्नलिखित में से कौन ईवीएस में एक प्रारंभिक मूल्यांकन उपकरण है? तो इसका आपका ऑप्शंस होंगे पोर्टफोलियो, उपाख्यानात्मक रिकॉर्ड, रेटिंग स्केल, अवलोकन एंड रिकॉर्डिंग। मतलब आपका fourth option will be correct. अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। आप, आपके इस जेस्चर से मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। So thank you for watching the video.